हम छी sangeeta jha, सब गोटेके सादर प्रणाम करै छी। आइ तेरहम और अंतिम दिनके खिस्सा। ओना एहि बेरका पाबनि तऽ बहुत बड़का टा छै। आब एकर उपाय की निकालल गेलैए जे एहि कथा सबके फेरसँ दोहरायल जेतै कि की, से तऽ नीक जकाँ हमरा जानकारी नहि अइ, लेकिन ओना कथाके आइ अंतिम दिनक कथा, तेरहम दिनका। तऽ आउ सब गोटेके सुनाबी। ई कथा तऽ बड्ड प्रचलित अइ, हमरा बुझाइए जे जिनका कनिको गाँव घरसँ कनिको आन जान हेतनि सब गोटाके लगभग ई खिस्सा बुझल हेतनि। राजा श्रीकरके कथा तऽ तेरहम दिन हुनके कथा होइ छनि। कथाके शुरुआत एना छै। श्रीकर नामके एकटा राजा रहथि। हुनका एकटा बड्ड सुन्दर बेटी भेलखिन। जहन बेटी भेलखिन तऽ ओहि बेटीके टीपनि पण्डितसँ देखायल गेल। ज्योतिषी सब जहन टिप्पनि देखलखिन तऽ कहलखिन जे हिनकर भाग बड्ड अधलाह छनि, कोनो नीक योग हिनकर भागमे नहि छनि। हिनका लिखल छनि जे छाती लात झोंटा हाथ आ सौतिनके पोखरिमे अढ़ाई छाक माटि उघती। आब राजाके दुखके कोना वर्णन कयल जा सकैए। राजा बहुत दुखी भेला, लेकिन अपन साध्य किछु नहि छलनि। ओ एहिमे की कऽ सकै छलथि, ओहिमे की करितथि। बेटी जहन विवाह करबाके योग्य भेलनि तऽ श्रीकर अपने मरि गेला। तऽ श्रीकरके बेटा रहथिन चंद्रकर। तऽ विवाह करऽ योग्य तऽ बहिन भइए गेल रहथिन। तऽ माय हुनका कहथिन जे आब बौआ बियाह कऽ दहुन बहिनके, बहिन तऽ आब पैघ भऽ गेलखुन। लेकिन चंद्रकरके तऽ याद रहनि जे हमर पिताजी ज्योतिषसँ देखेने रहथिन टिप्पनि, आ टिप्पणीमे हमरा बहिनके ई सब लिखल छनि। तऽ हुनका लग आओर कोनो उपाय नहि बुझेलनि, तऽ हुनका एकेटा उपाय बुझेलनि जे एकर हम बियाहे नहि करबै, नहि एकर हम बियाह करबै, नहि एकरा ओसब चीज करऽ पड़तै। आ माय कतबो हुनका समझ समझबथिन, लेकिन ई ओ मानऽ लेल तैयार नहि जे हम बियाह नहि करेबै, हम हिनका एतहु नहि रखबनि, नहि तऽ बेटी हमर आ टोलक लोकके परेशानी हुअ लगै छै, कहिया करबै बियाह, कहिया करबै बियाह। तऽ हम अहाँ रहू कि ई लोक रहए कि ओहो लोक रहए, सबठाम इएह सब चीज होइ छै। तऽ ताहि दुआरे ई अपन निराकरण एकटा निकालथि आ एकटा वनमे माटिके तरमे जे कहबै जकरा अंडरग्राउंड घर बनेलथि आ ओतऽ सब चीजके व्यवस्था कऽ देलखिन आ एकटा नौकरानी सने अपन बहिनके ई ओतऽ पठा देलखिन आ ऊपरसँ ओकरा मुनि देलखिन आ कनिक भूर ओहिमे छोड़ि देलखिन जे हवा बसात ओहि दने जैतै, ताहि दुआरे।
आब अहाँ ई समझि लियौ जे हुनकर इच्छा ई रहनि जे न हमर बहिन ककरो देखै न हमरा बहिनके केओ देखै, जे आगाँ कोनो भी बात बढ़तै बियाह दान फल्लाँ चिल्लाँके। तऽ बड़ बढ़िआँ। कोनो तरहे एक आदमी अन्दर बाहर जा सकैए ओतबे भूर रहै ओहिमे छूटल। राजकुमारी अबला छली, ओ कऽ तऽ किछु नहि सकै छलखिन हेँ। हुनका अपन भायके बात मानऽ पड़लनि। ओहि अंडरग्राउंड घरमे अपन दिन काटऽ लगली। खेनाइ पिनाइके जते भी हुनका चीज वस्तु रहनि सभटा भाय इंतजाम करै छलखिन हेँ। किछु किछु दिन पर जाकऽ हुनका सभटा भरि अबै छलखिन हेँ। एक दिन सुवर्ण नामके राजा शिकार खेलैत खेलैत ओहि दने हुनका ओहि वनमे पहुँचला, उम्हर दने जायके मौका भेटलनि जतऽ राजकुमारी अंडरग्राउंड घरमे रहै छलथि हेँ। राजाके बहुत जोरके प्यास लगलनि, ओ पानि तकैत छलाह। अचानक हुनका चुट्टी पर नजरि गेलनि। देखियौ लिखलाहा केना होइ छै, कहै छै कि जे लिखलाहा हाथ पकड़ि कऽ लोकके करबै छै। तऽ इएह सब चीजसँ लोक सीखै छै आ एहि चीजके मानै छै जे होइहे वही जो राम रचि राखा। तऽ चुट्टी पर नजरि गेलनि। चुट्टी एक धारीसँ जाइ छलै। जखन राजा ओकरा देखलखिन तऽ चुट्टीके मुँहमे साग भात लागल रहै। राजाके विश्वास भऽ गेलनि जे एहि आसे पासमे कतहु ने कतहु मनुक्खके वास छै, निवास छै, ओतऽ रहैए मनुक्ख। ओ चुट्टीके धारीके अन्त तक ओ पहुँच गेला आ देखै छथि जे झाड़ीमे गिद्दर आ साहीके बिल सेहो छै सोन्हि। ओहिसँ चुट्टीके धारी बहरा रहल छै। राजा ओहि सोन्हिमे पैसि गेला। भीतर गेलाके बाद देखै छथि जे एकटा खूब सुन्दर घर छै, आङ्गन छै, इनार छै। ओ हाक लगौलनि, आवाज देलखिन, केओ छी? हमरा बड्ड जोर प्यास लागल अइ, केओ हमरा कनि पानि पिया दिअ। हाक सुनि कऽ राजकुमारी पात्रमे, बर्तनमे, ग्लासमे जाहिमे अनने होथिन, तऽ शीतल पानि अपन चेरियाके हाथे पठा देलखिन जे जो जे एलखुन हेँ तिनका दऽ अबहुन। राजा जल पीब लेलथि, लेकिन तैयो हुनका प्यास लगले रहि गेलनि। ओ फेरोसँ पानि मङ्गलखिन। ओतऽ हुनका चेरियासँ, ओहि नौकरनीसँ हुनका पता लगलनि जे एकटा सुन्दर राजकुमारी एतहि रहै छथि आ ओ कुमारिए छथि। ई सभटा नौकरनी हुनका राजकुमारके कहि देलखिन।
ओहि राति राजा ओतहि रहि गेला, राजकुमार ओतहि रहि गेला। राजकुमारीके सुन्दरता देख मोहित भऽ गेला। ओ राजकुमारीसँ बियाह कऽ लेला आ सुख विलास करैत किछु दिन ओतहि बिता लेला। बियाहो केलथि आ ओही अंडरग्राउंड घरमे रहि कऽ अपन कनिया सने। राजा आब अपन राजधानी घुरबाके विचार करऽ लगला। तऽ राजकुमारी कहलखिन अहाँ जाइ छी तऽ जाउ, लेकिन अहाँ याद राखब हमरा सेहो। आ पाबनि होइ छै एकटा मधुश्रावणी जे साउनके तृतीयाके हेतै, ओहि दिन नवकनिया जे छै से नवका कपड़ा पहिरै छै, ओहि दिन सासुरेके अन्नो खाइ छै, वस्त्र पहिरै छै, सभटा चीज ओ सासुरेके करै छै। तैँ मोन पाड़ि कऽ ककरो दिया हमरा सब चीज पठा देब। राजा अपन राजधानी घुरि गेला आ कारीगरके बजा कऽ कहलखिन जे एकटा खूब सुन्दर चुनरी बुनि कऽ तू राख। ई बात जेठकी रानी बुझि गेलखिन। ओ राजकुमार जे छलाह हे से बियाहल छलाह हे, तऽ जेठकी रानी बुझि गेलखिन जे ई चुनरी किया बनबा रहल छथि। रानी सोचलनि जे बुझाइए फेर कतहुसँ ई बियाह कऽ कऽ चलि अयला, तैँ ई जोलहाके चुनरी बुनऽ लए कहि देलखिन हेँ। रानी चुपचाप जोलहाके बजा लेलनि आ हुनका कहि देलखिन जे ओहि चुनरीमे छाती लात आ झोंटा हाथ लिख दिहनि रौ, ओकरा तेना कऽ कऽ चौपैत दिहनि जे केओ बुझै नहि, राजाके एकर खबरि नहि होइन से तू बुझि ले। बड़ बढ़िआँ, जोलहाके कोन छलैए, ओ तऽ भाइ काज करऽवला छलै, जे पैसा देतै तकर करतै। तऽ यदि हमर कहल तू करबे तऽ तोरा हम डाला भरि कऽ सोना इनाममे देबौ। तऽ जोलहा आमदनी देख कऽ किया किछु बजितै, रानीके बात मानि गेलनि। पूर्व समयमे, पहिल किछु समय पूर्वके बात, पूर्व समयमे राजा लोकनि चिड़ै चुनमुनी पोसै छलथि हेँ। राजा सब कबूतर जा जा सुनने हेबै, तऽ चिड़ै चुनमुनीके पोसै छलखिन हेँ। ओकरा सबके शिक्षा दै छलखिन हेँ, ओकरा सबके प्रशिक्षित करै छलखिन हेँ गुप्त काज करबऽके लेल। राजा सुवर्ण सेहो एकटा कौआ पोसने रहथि। राजा चुनरी एकटा बाँसक चोंगामे दऽ कऽ ओकरा बन्द कऽ कऽ देलखिन आ मधुश्रावणीसँ एक दिन पहिने कौआके देलखिन आ ओकरा कहि देलखिन, सभटा पता बता देलखिन आ कहलखिन जे तू जाकऽ दऽ अबहिन। कौआ चलाक रहितो, कौआ चलाक रहितो छलाह तऽ कौए। जेना कहै छै कतबो राड़ पाग पहिरता तैयो राड़क राड़े, आ कतबो सागके घीमे तरब तैयो सागक सागे। तऽ तहिना कतबो चलाक तऽ कौए ने।
ई विदा भेल। बाटमे रस्तामे कतहु देखलकै जे एकटा कुम्हारके ओतऽ से भोज भऽ रहल छै। ओतऽ ओ चोंगा राखि कऽ आ ऐँठि खुटि खाय लागल। ओ चोंगा ओतहि बिसरि गेल जे राजा ओकरा देने रहथिन। मधुश्रावणी दिन राजकुमारीके सासुरसँ कोनो चीज नहि एलनि। ओ तमसा कऽ उजरा चाननसँ गौरीके पूजा केलनि आ कल जोड़ि कऽ वर मङ्गलनि जे जहिया हमरा राजासँ भेँट हुए तहिया हम बौक भऽ जाइ। ई अपन वरदान मङ्गलथि। राजकुमारीके भाय चन्द्रकर के जहन पता लगलनि जे हुनकर बहिन बियाह कऽ लेलखिन तऽ ओ तमसा कऽ खर्चा पठायब बन्द कऽ देलखिन। खर्चा बन्द भेलासँ राजकुमारीके आब साँझक साँझ उपास पड़ऽ लगलनि। आब हुनकर जे चेरिया छलखिन हेँ नौकरनी, तिनका राजकुमारीके कष्ट आब देखल नहि जानि। साँझक साँझ उपास, बड्ड हुनका कष्ट होइन जे एकटा राजकुमारीके ई दशा। लग पासमे एकटा पोखरि खुनाइत रहै, ओहिमे माटि उघल जाइत रहै। साँझमे बोनि कऽ कऽ दुनू गोटे उपास तोड़य। ई काज चेरिया नित्य करऽ लागल। ई चेरिया ओहि पोखरिमे काज पकड़लक आ ओ माटि उघए आ तहन जे किछु बोनि लऽ कऽ आबय ताहिसँ दुनू गोटा भरि दिनका भुखलाहाके तोड़थि, अपन किछु खाथि। ई चेरिया अपन रोज करै छलए। ओहि बोनिसँ दुनू गोटाके गुजरो नहि नीकसँ चलै छलनि हेँ। राजकुमारी सेहो फाटल पुरान बेचारी पहिर कऽ चेरियाके सङ्गे जबरदस्ती बोनि करऽ लए गेली। ओतऽ हुनका पता लगलनि जे ई पोखरि हुनकर सौतिन खुना रहल छथिन। ई बुझिते हुनका टिपनिके बात मोन पड़ि गेलनि। ओ सोचलनि लिखलाहाके केओ नहि मेट सकैए। जखन ओ पथियामे माटि उठेलनि आ भारी लगलनि तऽ ओ बाजि उठली, सिरकर सिरही चढ़ाओल, चन्द्रकर देल वनवास। बाप श्रीकर जे हुनका माथ पर रखलखिन आ भाय चन्द्रकर जे हुनका वनवास देलखिन। सिरकर सिरही चढ़ाओल, चन्द्रकर देल वनवास, राजा सुवर्ण बनहि बियाहल, लिखलक नहि परकार। एतेक सुन्दरसँ छै, वाकईमे लिखऽवलाके जवाब नहि। जे बाप हुनका माथ पर चढ़ेलखिन, भाय हुनका वनवास देलखिन आ राजा सुवर्ण वनमे हुनकासँ बियाह केलखिन, लेकिन हुनकर प्रकार नहि बदलि सकलखिन, नहि लिख पेलखिन।
जन सब जहन ई सुनलक तऽ अकचका गेल। राजकुमारी दोसर माटिक पथिया उठेलनि आ फेर ओसँ इएह फकरा बजली। वनमे राजा सुवर्णक विवाहक बात सुनि सब सबके आश्चर्य भऽ गेलै। ई फकरामे राजा सुवर्णके नाम सुनि कऽ सब बुझलकै तऽ सबके आश्चर्य लागि गेलै। संजोगसँ राजा सेहो ओहि दिन पोखरि पर काज देखबाके लेल आयल छलथि जे पोखरि पर केना काज भऽ रहल छै। ओहो ई फकरा सुनलनि। फकरा सुनि कऽ हुनका सब बात मोन पड़ि गेलनि। ओ प्यासे व्याकुल राजकुमारी ओतऽ गेल रहा गेल रहथि, हुनका केना सत्कार भेलनि, सभटा बात जते रहै सभटा हुनका मोन पड़ि गेलनि। तकर बाद ओ अपन राजधानी आबि कऽ ओहि राजकुमारीके बिसरि गेला। राजाके लाज आ आत्मग्लानि भेलनि राजा सुवर्णके। राजकुमारी तेसर पथिया माटि फेकबाके लेल उठेलनि। एहिबेर ओ आधे पथिया माटि फेक सकली आ कि बीचमे राजा सुवर्ण हुनका पकड़ि लेलखिन, आगाँमे ठाढ़ भऽ गेलखिन। राजकुमारी राजाके चिन्ह गेलखिन आ पुछलखिन जे ई काज किया कऽ रहल छी। राजकुमारी गौरीके वरदानके अनुसार बौक भऽ गेली। राजाके किछु उत्तर नहि देलखिन। ओ बौक भेल ठाढ़ भेल रहली। राजा सवारी मंगा कऽ चेरियाके संगे राजकुमारीके राजमहल लऽ कऽ गेला अपना ओतऽ। ओतऽ स्नान करा कऽ सुन्दर पटोर गहना सब पहिरा कऽ रानीके सम्मान देलखिन। तहन राजाके एहि बातक दुख होइन जे ई बजैत किया नहि छथि, ई किया नहि बजै छथि। नौकरनीसँ पुछलखिन तऽ ओ कहलखिन जे मधुश्रावणी दिन अहाँ पाबनि लेल किछु नहि पठेने रहियै, तेँ ओ उजरा फूल आ उजरा चाननसँ पूजा कऽ कऽ गौरीसँ वरदान मङ्गलखिन जे जहिया हमरा अपन घरवलासँ भेँट हुए तहिया हम बौक भऽ जाइ, तेँ ओ नहि बाजि सकै छथि। राजाके जहन ई सब बात राजा सुनलनि तऽ दुखक पारावार नहि रहलनि। ओ कौआके बजा कऽ चोंगाके खोज करेलथि। कौआके ई बात ध्यानसँ उतरि गेल रहै। खोज करिते ओकरा मोन पड़लै कुम्हराके ओहिठाम ओ राजा अपन दूत पठा कऽ कुम्हराके बजेलथि। तखन ओ कहलखिन जे हमरा एकर जानकारी नहि अछि, तखन अपना ओहिठाम खोज करै छियै। ओ कुम्हरा कहलकनि जे हमरा अहाँके चोंगा दऽ कोनो जानकारी नहि, ओहि दिन भोज रहै तऽ हमरा नहि बुझल अइ, तैयो हम ओतऽ पता करै छियै।
कुम्हरा तहन आङ्गन गेल, खोज केलक तऽ पता लगलै जे भोजक दिन चार परसँ खसल रहै। ओकर पुतहु ओ चोंगा उठा कऽ कोठीमे राखि देलकै, से रखले छै। ओ आनि कऽ राजाके देलकनि आ क्षमा याचना केलकनि जे हमरा ध्यानसँ उतरि गेल रहए, नहि तऽ हम पहुँचा दितहुँ। राजकुमारीके तहन सन्तोष ई भेलनि जे राजाके दोष नहि छनि, राजा पठेने रहथि, लेकिन ओ कौआ बिसरि गेलै, ओकरे सभटा कयल फसाद छै। चोंगा आनि कऽ जखन राजा देखलनि तऽ सभ वस्तु ओहिना अनामित, सभटा एकदम ओहिना व्यवस्थित रहै। चोंगासँ पटोर जहन निकालल गेल तऽ देखै छथि जे ओहिपर लिखल छै छाती लात आ झोंटा हाथ। राजाके ई देखते देहमे जेना आगि लागि गेलनि। ओ फेर जोलहाके बजेलनि आ पुछलखिन जे ई केना तू लिखलही एहिमे, ई तऽ तोरा हम नहि कहने रहियौ। जोलहा सब बात हुनका कहलकनि। राजा रानी बजा कऽ राजा रानीके बजा कऽ दू खण्डके काटि देलखिन। राजकुमारीके आब बुझा गेलनि जे एहिमे राजाके कोनो दोष नहि छनि, कौआके गलतीसँ एते फसाद भेल। राजकुमारी अगिला साल मधुश्रावणी दिन ललका फूल आ चाननसँ गौरीके पूजा केलनि आ बोल फुटबाके जे हम बाजि सकी तकर वरदान फेर मङ्गलथि। रानी बाजऽ लगलथि, हुनकर आवाज हुनका वापस भेट गेलनि गौरी महारानीके वरदानसँ। आब ओ राजा संग रानी बनि कऽ सुखक जीवन बिताबऽ लगली। ई तऽ भऽ गेल राजा श्रीकरके कथा। आब अपना सब ओतऽ मधुश्रावणी दिन सोहाग मथल जाइ छै, जे लास्ट दिन होइ छै, तऽ ओहिमे छनि श्री गणेश जीके सोहाग मथब आ बाँटब। मधुश्रावणी दिन गणेश जी अपन मायके कहलखिन जे माँ, हम सोहाग माथऽ चाहै छी आ ओकरा हम बाँटऽ चाहै छी, जे आइ हम सबके सोहाग बँटबनि। तऽ माय कहलखिन जे बहुत नीक बात बौआ, अहाँ निश्चित रूपसँ सोहाग मथू आ बाँटू, आ एहिमे अहाँके जे जे चीजक जरूरी बुझायत ओ हमरा सभटा कहब, हम अहाँके सभटा ओरिया देब। तऽ गणेश जी कहलखिन ठीक छै माँ, तऽ अहाँ हमरा धान धनी, काठक तामा, नीम बेल आ आमक काठी हमरा ओरिया दिअ, बस भऽ गेलै। तऽ गौरी सभटा चीज ओरिया देलखिन आ गणेश जी लगला सोहाग मथऽ। जहन सोहाग मथैत रहथि, मथैत मथैत मथला भऽ गेलनि तऽ बटनाइ शुरू केलथि। तऽ सर्वप्रथम सबसँ पहिने पहिने एकटा धोबिन सोहाग मांगऽ लए अयलनि। तऽ गणेश जी हुनका सोहाग देलखिन आ कहलखिन जे अहाँके घरवला भरि दिन नुआ कपड़ा खिंचता, भट्ठी लगौता, मतलब कपड़ा पर प्रेस भट्ठी लगौता, भरि दिन खूब मेहनत करता, साँझ खन घर औता, रोज हुनकर इएह काज रहतनि आओर ताहिसँ अहाँके सोहाग बढ़त। ठीक छै। ओकर बाद दोसर जे मांगल एलखिन ओ रहथिन कैस्त, कैथिन जकरा कहै छै, तऽ ओ कैस्त रहथिन। तऽ ओ एलखिन स्त्रगण, तऽ हुनका गणेश जी देलखिन सोहाग आ कहलखिन अहाँके देवान जी, मतलब अहाँके घरवला, एक तरहसँ मुंशी या की कहबै अकाउंटेंट, तऽ ओ देवान जी भरि दिन लिखा पढ़ी करता आ साँझ खन घर औता आओर अहाँ अपने सिक्कीके मौनी चंगेरी बुनब आ खोपाके विन्यास करब आ ताहिसँ अहाँके सोहाग बढ़त। तकर बाद मलाहिन आयल, तऽ गणेश जी ओकरो सोहाग देलखिन आ कहलखिन अहाँके मलाह माछ मारता आ बेचता, जाल बुनता, टापी बनौता, अहाँके देह मछाइन महकत, तहीसँ अहाँके सोहाग बढ़त। तखन एकटा मालिन आयल, गणेश जी ओकरो सोहाग देलखिन आ कहलखिन माली भरि दिन फूल तोड़ता आ साँझ खन कऽ माला गाँथि कऽ अपन ग्राहकके घर पहुँचेता, ताहिसँ अहाँके सोहाग बढ़त। तकर बाद एकटा गुआरिन आयल, तऽ ओ गुआरनी आबि कऽ गणेश जीसँ सोहाग मङ्गलकनि, ओकरो सोहाग देलखिन आ कहलखिन अहाँके गोआर, अहाँके घरवला भरि दिन गाय महीँस चरौता दुहता, साँझ भोर दूध दुहता आ दही, अहाँ दही पौरब, घी मथब, दूध दही बेचब, घी बनायब आओर अहाँके देह फोकराइन महकत आ तहीसँ अहाँके सोहाग बढ़त। तऽ तकर बाद हुनकासँ एकटा बनियाइन मांगल एलखिन सोहाग। गणेश जी बनियाइनके सोहाग देलखिन आ कहलखिन जे अहाँके बनिया, मतलब अहाँके घरवला भरि दिन दोकानपर रहता, तराजू बटखारा धोता, सौदा बेचता आओर अहाँ हुनकर सहायता सेहो करबनि, अन्न फटकब, ओकरा साफ सुथरा कऽ कऽ बेचब, ताहिसँ अहाँके सोहाग बढ़त। सबसँ पाछू ब्राह्मणी एली, ओहो गणेश जीसँ सोहाग मङ्गलनि। गणेश जी हुनको सोहाग देलखिन आ कहलखिन अहाँके ब्राह्मण, अहाँके घरवला ब्राह्मण पूजा पाठ करता आ वेद पुराण अपनो पढ़ता आ विद्यार्थी लोकनिके पढ़ौता, मतलब ज्ञान बटता। हूँ, अहाँ जनउ काटब आ घर आङ्गनके पवित्रसँ राखब आ पवित्रतासँ भानस भात करब, ताहिसँ अहाँके सोहाग बढ़त। एहि प्रकारे आनो आनो जातिके सधवा सब एलखिन, गणेश जी सबके सोहाग बटलनि आ अपन अपन जातिके उपदेश देलखिन। सब केओ प्रसन्न भऽ कऽ अपन अपन घर गेला।
तऽ अपना सब ब्राह्मण छी, ज्ञान बाँटते चलो, ज्ञान बँटै छी, ज्ञान हो नहि हो बाँटऽमे कनिको पाछाँ नहि छी। तऽ बहुत रास धन्यवाद। मधुश्रावणीके अग्रिम शुभकामना सब गोटेके आ सब पबनैतिनके। अहाँ बड्ड कष्ट एहिबेर सब नेना सबके की करबै, बहुते दिनका ताहिमे केओ केओ ककरो ककरो ओतऽ अनूना खाइ छै, तऽ अनूना खायवलाके तऽ बुझियौ जे की हाल हेतै। तऽ बहुत धन्यवाद।